तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि मैरी ने किरारी मोमोबामी को स्टूडेंट काउंसिल को ज्वाइन करने से मना कर दिया और हमने थोड़ी सी बैक स्टोरी भी देखी कि कैसे और क्यों मिडारी ने स्टूडेंट काउंसिल को ज्वाइन किया। एंड फाइनली यूमेको ने गेम को कितने शानदार फ्रेकिंग वे में टाई किया। अब आगे रियोटा स्कूल जाते हुए अपने स्मार्टफोन में कुछ देख रहा होता है। यूमेको के पूछने पर वो बताता है कि वो यूट्यूब पर यूमेमी यूमेमिट की वीडियो देख रहा है। इसकी वीडियोस पर थ्री मिलियन व्यूज़ हैं। ये भी एक स्टूडेंट काउंसिल की मेंबर होती है, इंचार्ज ऑफ पब्लिसिटी। ये स्कूल में भी कॉन्सर्ट करती है। पॉपुलैरिटी की वजह से कोई भी इसके कॉन्सर्ट नहीं देख सकता जब तक कि तुम उसके फ़ैन क्लब में ना हो। टिकट इतनी एक्सपेंसिव होती है कि मैं तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। यूमेको कहती है तुम बहुत कुछ जानते हो उसके बारे में। वो कहता हाँ, एज अ क्लासमेट इसको मेरा फुल सपोर्ट। उसके बाद यूमेको को उसके लॉकर में एक लेटर मिलता है। एक फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि किरारी मोमोबामी हेलीकॉप्टर से कहीं जा रही होती है। सायाकी आकर किरारी को बोलती है तुम कहाँ जा रही हो? वो कहती है मैं थोड़े समय के लिए स्कूल से जा रही हूँ, मेरे को कुछ देखना है। सायाकी की इतनी रिक्वेस्ट करने के बाद कि अभी कहीं जाने का सही टाइम नहीं है, कल ही मिडारी और युमेको, इतने में ही वो बोलती है इसलिए मेरे को कुछ करना है, मैं स्कूल तुम्हारे हवाले छोड़ रही हूँ, अपने अकॉर्डिंग सब कुछ संभाल लेना। सायाकी अपने फ्लैशबैक से बाहर आकर सोचती है आज एक वीक हो गया है जब प्रेसिडेंट स्कूल से गई थी। स्टूडेंट काउंसिल के मेंबर की पावर ही है जो उन सबको एक संग लाती है, जो कि प्रेसिडेंट की अथॉरिटी से ये पावर डिराइव हुई है। पर अब यूमेको की वजह से सब बिखर रहा है। काइडे कहता है एक वीक हो गया जब मिडारी ने अपनी नाक कटवाई थी यूमेको से, फिर भी वो अभी तक स्कूल नहीं आई, क्यों? सायाकी कहती है मेरे को इस बारे में कुछ नहीं पता। ये बोलती है अगर प्रेसिडेंट के बारे में किसी को कुछ पता होगा तो वो तुम होगी। काइडे कहता है तो हमको प्रेसिडेंट के ही बिना डिसाइड करना होगा कि इन दोनों के साथ क्या किया जाए जो हाउस पेट से हारे। सायाकी कहती है वो दोनों एक्चुअली में नहीं हारे थे। वो कहता है हाँ हाँ हाँ, वो तो बस प्रेसिडेंट की वजह से बच गए। ये यूरिको और मिडारी की बात कर रहे होते हैं। काइडे कहता है इनकी वजह से हमारी रेपुटेशन की लगी पड़ी है, तुम दोनों यहाँ पर आई क्यों हो? सायाकी कहती है तुमको थर्ड ईयर से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए। वो सायाका से कहता है तुम्हारी ये रिस्पेक्टफुल प्रायोरिटी इस स्कूल में एग्जिस्ट नहीं करती है, तुमको तो ये पता ही होगा, तुम प्रेसिडेंट के सबसे क्लोज जो हो, मिडारी भी सायका से कहती है तुमको भी एक बार अपना लक आजमाना चाहिए यूमेको के खिलाफ। कायडे बोलता है पता नहीं मेरे को क्यों एक हाउस पेट के लिए एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं। मिडारी बताती है क्योंकि यूमेको के पास गट्स हैं, यानी कि हिम्मत है, शार्प आइज हैं एंड अपने साथी पर भरोसा है। यही चाहिए यूमेको को कोई भी गैम्बल जीतने के लिए। And besides from that those eyes. Midari को जोश चढ़ने लग जाता है और वो मीटिंग के दौरान ही बाथरूम में चली जाती है। सारे मेंबर्स ये बात कर रहे होते हैं कि यूमेको एक हाउस पेट है, अगर उसने अपने राइट का यूज़ किया तो वो प्रेसिडेंट को एक ऑफिशियल मैच के लिए चैलेंज कर सकती है और अगर उस मैच में प्रेसिडेंट हार गई तो वो भी एक हाउस पेट बन जाएगी। सायका कहती है मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। यूरिको कहती है मैं भी, इसलिए मेरे हिसाब से यूमेको से सारे पैसे रिकवर कर लेने चाहिए ताकि वो हाउस पेट ही ना रहे। कायडे मना करते हुए कहता है प्रेसिडेंट ने ऐसा करने के लिए मना किया था, यूमेको के लिए लाइफ प्लान्स बनाए गए हैं। उसी टाइम यूमेमी की यूमेको के लाइफ प्लान के साथ एंट्री होती है। वो कहती है मैं यूमेको को संभाल लूंगी। कायडे भी इस बात को एग्री करते हुए उसकी हेल्प करता है। सायका चाहकर भी उनको रोक नहीं पाती। अगले सीन में यूमेको, मैरी और रियोटा एक साथ होते हैं। यूमेको स्माइल कर रही होती है। मैरी रियोटा से पूछती है कि क्या हो गया, ये इतनी खुश क्यों है। रियोटा बताता है यूमेको आज पूरे दिन से ही ऐसे स्माइल कर रही है, शायद उस लेटर में कुछ हो। इतने में ही इट्सुकी सुमेरागी वहाँ पर यूमेको के लिए प्रेजेंट लेकर आती है। मैरी कहती है तुम यूमेको के साथ कुछ फालतू के गैम्बल खेलने तो नहीं आई या कुछ उल्टी फुल्टी हरकत करके जिससे तुमको दोबारा से वो लोग स्टूडेंट काउंसिल में ज्वाइन कर लें। वो मना करती है नहीं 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 ऐसा नहीं है। यूमेको के ऐसे देखने पर वो सब कुछ सच सच बताती है। जैसे कि सबको पता ही है कि मेरे फादर जापान के सबसे बड़ी टॉय कंपनी के सीईओ हैं और उन्होंने मेरे को स्टूडेंट काउंसिल को ज्वाइन करने को बोला था कि मैं पॉलिटिकल एंड फाइनेंशियल वर्ल्ड में कनेक्शन बनाऊं। अगर मैं ये नहीं कर पाई तो मेरे फादर मेरे को एक्सेप्ट नहीं करेंगे एज अ डॉटर। और आजकल एक रूमर बहुत तेज़ी से फैल रही है कि तुम स्टूडेंट काउंसिल की प्रेसिडेंट बनना चाहती हो, क्योंकि डेप्ट सेटलमेंट पार्टी में इतने पैसे जीतने के बाद भी तुम अभी भी हाउस पेट हो, क्योंकि शायद तुम प्रेसिडेंट को एक ऑफिशियल मैच के लिए चैलेंज करने की सोच रही हो। अगर ये बात सच है तो मैं तुम्हारी हर एक तरह से हेल्प करूंगी कि तुम स्टूडेंट काउंसिल की प्रेसिडेंट बन जाओ और फिर तुम मेरे को स्टूडेंट काउंसिल ज्वाइन करने देना। ये मेरे को कहती है स्टूडेंट काउंसिल की प्रेसिडेंट बनने का तो पता नहीं, पर हम दोनों फ्रेंड्स बन सकते हैं, हम दोनों साथ मिलकर गैम्बल खेल सकते हैं। अगले सीन में यूमेमी अपने फैन से हाथ मिला रही होती है। शिंजोजी जो इसके फैन क्लब का प्रेसिडेंट होता है वो इससे हाथ मिलाते हुए फालतू की बातें कहता है, मैं सभी फैन क्लब मेंबर को अच्छे से ट्रेन करूंगा कि वो अच्छे से तालियां बजाएं और ज़बरदस्ती दिन में सौ व्यूज़ दिलवाएं हर बंदे से।
अगले ही मिनट वो ड्रेसिंग रूम में अपना हाथ धोकर और कुल्ला कर कर कहती है, वो सुअर का बच्चा कितना घिनौना था। उसकी मैनेजर कहती है, हमको ये बंद करना चाहिए क्या? वो कहती है, नहीं, एक एक से हाथ मिलाने से ही तो वो डाई हार्ट फैन बनेंगे मेरे, मेरे को ये सब तो करना ही पड़ेगा अपने सपने को पूरा करने के लिए। कायडा मौका देखकर युमेमी के लिए बजट रेडी कर देता है, वो सारी प्रिपरेशन कर देता है ताकि युमेको उनके रास्ते में ना आए और फ्यूचर में उसको स्टूडेंट काउंसिल की और भी पावर्स मिल सकें। इसकी मैनेजर युमेको के पास जाती है गैम्बल के लिए इनविटेशन देने के लिए और युमेको उसके पास चली भी जाती है। उसके साथ में रियोटा भी होता है। युमेको से इंतजार नहीं होता और वो जल्दी से गेट ओपन करने के लिए आगे बढ़ती है। उसकी मैनेजर उसको रोक लेती है और बोलती है मैं पहले परमिशन ले लूँ, और वो चेकिंग करने के लिए भी बोलती है क्योंकि कई सारे लोग ड्रेसिंग रूम में कैमरा या माइक छुपा देते हैं। उसके बाद वो लोग आपस में अपना इंट्रोडक्शन देते हैं एक दूसरे को और युमेमी रियोटा को पहचान लेती है कि वो एक बार उसके कॉन्सर्ट में आया था। वो बोलती है मैं अपने हर एक फैंस का फेस एंड नेम याद रखती हूँ। युमेको के पूछने पर वो बताती है कि वो एक टॉप आइडल मैच खेलेंगे जिसमें ये लोग 50 मिलियन येन लगाएंगे। अगर युमेको जीती वो हाउस पेट नहीं रहेगी और अगर युमेमी जीती तो युमेको हमेशा के लिए इसकी हो जाएगी और युमेको को भी इसके साथ आइडल बनना पड़ेगा, साथ में कॉन्सर्ट करना पड़ेंगे। इसने तो दोनों की जोड़ी के नाम भी सोच रखे हैं, ड्रीमिंग क्रीमी सिस्टर। वो बताती है ये तुम्हारे लिए लाइफ प्लान है और एक आइडल की कोई प्राइवेट लाइफ नहीं होती। लेसन्स इतने हार्ड होते हैं, आइडल बनना सिर्फ फन ही नहीं होता। युमेको पूछती है तो तुम आइडल क्यों बनना चाहती है? वो, वो बोलती है फैंस की स्माइल के लिए। युमेको बोलती है झूठ मत बोलो, बल्कि तुम अपने फैंस से हेट करती हो। युमेको एक लेटर दिखाकर पढ़ती है उसके सामने जो कि उसके एक फैन ने लिखा होता है और वो युमेमी ने फाड़ दिया था। फिर युमेमी एक्सेप्ट करते हुए कहती है हाँ तो युमेको कहती है तुम फिर भी एक आइडल रहोगी पर तुम्हारे आइडल बनने के लिए एक स्ट्रॉन्ग गोल होना चाहिए। युमेमी कहती है मेरा बचपन से सपना था कि मेरे को एकेडमिक अवार्ड चाहिए, यानी कि एक ऑस्कर अवार्ड, इसलिए मैंने एजेंसी ज्वाइन करी और डेली इतने हार्ड लेसन्स लिए, मैंने रेगुलर टीवी शोज़ किए जिसने शायद अभी तक हिस्ट्री में किए भी ना हो। पर फिर मेरे को रियलाइज़ हुआ इसमें बहुत टाइम लगेगा, अगर सब कुछ सही भी चला तब भी कोई गारंटी नहीं कि मैं जापान में भी टॉप पर रहूँगी। अपने सपनों को पूरा करने के लिए मैंने एक डिफरेंट अप्रोच चुना। मैं स्कूल की मदद से एक फेमस आइडल बन सकती हूँ। पहले मैं पूरे जापान में टॉप पर आऊँगी, फिर हॉलीवुड मूवी में एक लीडिंग रोल करके ऑस्कर अवार्ड जीतूंगी।
Oh yeah.
युमेको कहती है तुम अपने फैंस को हेट करती हो तब भी एक आइडल बनना चाहती हो। वो कहती है हाँ वो मेरे ऊपर पैसा खर्च कर रहे हैं ना बस, मेरे को फेमस कर रहे हैं ना बस, पर वो घिनौने लोग मेरे कॉन्सर्ट में इतना गंदा डांस क्यों करते हैं जिससे उनको पसीना आए, और जब उनको पसीना आता है तो वो मेरे से हाथ क्यों मिलाना चाहते हैं, गधे कहीं के सुअर के बच्चे। युमेको कहती है मेरे को आइडल नहीं बनना, पर ऐसी लाइफ को डेडिकेट करने में कितना रिस्क है, और वो गैम्बल खेलने के लिए हाँ कर देती है। वो कहती है जब तक इस गेम में दोनों की लाइफ दाव पर नहीं लगेगी जब तक गेम में मज़ा नहीं आएगा। वो उसके मैनेजर की पॉकेट में से एक रिकॉर्डर निकालती है जिसमें उसकी पूरी वॉइस रिकॉर्ड होती है जो भी इन्होंने आपस में अभी बात की, और इस रिकॉर्डिंग से साफ साफ पता लगता है कि युमेमी अपने फैंस को हेट करती है। अगर युमेको ने इसको पब्लिक में फैला दिया तो इसकी आइडल वाली लाइफ ख़त्म, पर ऐसा वो नहीं करेगी। ये तो उसने बस अपनी लिबर्टी के लिए अपने पास रखा है। ये रिकॉर्डर युमेको ने उसके मैनेजर के पॉकेट में डाल दी थी रूम में एंटर करने से पहले। उसकी मैनेजर वो युमेको से छीनने की कोशिश करती है पर ऐसा नहीं कर पाती। वहाँ से जाने के बाद रियोटा के पूछने पर वो बताती है कि ये वॉइस रिकॉर्डर उस लेटर में ही था, उसने मेरे को धमकाने को भी बोला था, पर मेरे को नहीं पता कि वो कौन था। जो भी था युमेको के लॉकर में रखा, उसके पास उस ऑफिस का मास्टर की एक्सेस होगा। रूना प्रेसिडेंट को वॉइस मैसेज भेजती है कि तुम जिंदा होना प्रेसिडेंट या मर गई, जल्दी से स्कूल में आ जाओ वरना पता नहीं क्या ही होगा। अगले सीन में युमेमी अपने टीवी शो कॉन्सर्ट में होती है और उस कॉन्सर्ट में इन तीनों को भी प्रीमियम टिकट मिल जाती है युमेको की वजह से। और शो स्टार्ट होने से पहले युमेमी अपने फैंस को युमेको के बारे में बताती है और युमेको की एंट्री होती है। इस आउटफिट में युमेको बहुत सेक्सी एंड क्यूट लग रही होती है। अगर आपको भी युमेको क्यूट लगी तो वीडियो को लाइक और ऐसे ही और एपिसोड्स को ढेर सारे एनिमे को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब तो मार ही देना। बी The Beginning anime को देखने के लिए लेफ्ट वाली वीडियो को देखना और Raya and the last dragon वाली मूवी का रिव्यू देखने के लिए राइट वाली वीडियो को देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलना। जय हिंद, अगले वीडियो में मिलेंगे।